हाँ, आज हमने बिग स्टॉक्स में मणप्पुरम और इंटरेस्टिंग एक इन्फो एज डिस्कस किया था। आज स्पॉटलाइट्स में क्या क्या?
स्पॉटलाइट में आज दो शेयर हैं, दोनों वैसे प्रीएम्प्ट हो चुके हैं हमारे पैनल से, लेकिन कोई नहीं।
अरे अच्छा,
पहला है TCS। TCS लेकर आइए और TCS का चार्ट जो है, देखिए कई बार एक चीज़ होती है, टेक्निकल्स मैटर क्यों करते हैं, क्योंकि न्यूज़ बाद में फॉलो करती है। ये देखिए, ये एक ट्रेंड लाइन चली आ रही है TCS की और मंडे को आप एग्जैक्टली वहाँ पर आकर रुक गए। और ये देखिए पिछली बार भी यहाँ पर जब भी आप रुके तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव आ जाता है। अब आज यहाँ पर ये 2020 से जो ट्रेंड लाइन चली आ रही है, इस पर इसने सपोर्ट लिया और कभी TCS ने इस ट्रेंड लाइन को तोड़ा नहीं है कोविड के बाद से। और कोई ना कोई न्यूज़ आई जाती है, आज आपको न्यूज़ आ गई वो Bond Yield वाली, और इसकी वजह से आ, मुझे लग रहा है कि TCS में इसका एक फ़ायदा होगा TCS को। और मंडे को ही थोड़े से इंडिकेशंस थे, इसके लोअर लेवल पे थोड़ी बाइंग आई थी, डिलीवरी वॉल्यूम्स काफ़ी हाई थे, हालांकि Stock ने अंडर परफॉर्म किया है, लेकिन क्योंकि मेक और ब्रेक लेवल पर है, मुझे लग रहा है यहाँ शॉर्ट कवरिंग आनी चाहिए। पॉसिबिलिटी है कि TCS में आज शॉर्ट कवरिंग लीड होगी। IT पर मेरा व्यू पॉजिटिव है, तो इसके लिए सबसे बड़े IT stock को ही लेके चलेंगे फिर TCS। दूसरा Stock जो है थोड़ा हाई रिस्क है, वो है canara bank, क्योंकि ऑलरेडी चल चुका है मंडे को 4%, आज एक गैप अप मिलने की एक्सपेक्टेशन है। ये canara bank का चार्ट है आपकी स्क्रीन पर, ये देखिए आज थोड़ा सा ये रंग थोड़ा सा अजीब लग रहा है, लेकिन कोई नहीं, मंथली चार्ट है। और इसमें आप देखिए ये 13 साल का एक चैनल क्रॉस किया है इसने, अच्छी डिलीवरी वॉल्यूम रही है, शॉर्ट कवरिंग भी रही है canara bank में, पीएसयू बैंकों में वैसे ही थोड़ी सी बाइंग है। स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, लेकिन ये रिकमेंडेशन नहीं है और अगेन आप इनको डे ट्रेड के हिसाब से चेज नहीं कर सकते, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा।
पर रखिए इन दोनों को रडार पे, और दोनों <laughs> एक्चुअली आज सुबह top calls के तौर पे शुमार होते हुए पैनल ने मेंशन भी करे थे, लेकिन बेहतरीन समीकरण बैठ रहे हैं TCS के और canara bank के।